क्या एक देश के दो नाम हो सकते हैं? वेल, हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं। पर मुद्दे की बात यह है कि दुनिया में किसी भी व्यक्ति की पहचान ना सबसे पहले उसकी नागरिकता या उसके देश से होती है। अब सवाल ये है, अगर आप खुद को इंडियन कहते हैं तो फिर ये भारतीय कौन है, और अगर आप खुद को भारतीय कहते हैं तो फिर ये हिंदुस्तानी कौन है? आज देश में यही मुद्दा ना सबसे बड़ा है कि हम आखिर कौन हैं, क्या हम इंडियन हैं या फिर भारतीय हैं, और क्या है हमारे देश का नाम। तो सारा कुछ जानेंगे आज के इस वीडियो में। अब हाल ही में यह मुद्दा उठा है जिसकी शुरुआत हुई है एक इनविटेशन से। आपको पता है अभी दिल्ली में जी ट्वेंटी समिट का आयोजन किया जा रहा है, तो इस समिट में आने वाले मेहमानों के लिए राष्ट्रपति भवन की ओर से डिनर के लिए एक इनविटेशन भेजा गया, जिसकी पहली लाइन थी द प्रेसिडेंट ऑफ भारत। अब यही बात विवाद का कारण बन गई है, क्योंकि आज से पहले जब भी राष्ट्रपति भवन का कोई आधिकारिक पत्र सामने आया है तो उसमें द प्रेसिडेंट ऑफ India लिखा गया होता है, लेकिन जी ट्वेंटी के मेहमानों को डिनर के लिए जो इनविटेशन भेजा गया उसमें लिखा गया था द प्रेसिडेंट ऑफ भारत। इसी तरह विदेशी प्रतिनिधियों के लिए बनाई गई जी ट्वेंटी पुस्तिका का टाइटल भी भारत रखा गया है, जो पहले INDIA हुआ करता था। अब ये पहली बार है जब इस तरह का कोई कदम राष्ट्रपति भवन की तरफ से लिया गया है। यही कारण है कि इस मुद्दे को लेकर बवाल मचा हुआ है। अब विपक्षी दलों ने इसे ही मुद्दा बनाया हुआ है, खासकर उन दलों ने जिन्होंने कुछ दिन पहले ही अपने गठबंधन दल का नाम INDIA रखा है। तो सबसे पहले तो ये जानते हैं कि हमारा संविधान क्या कहता है इस बारे में। संविधान के अनुच्छेद एक यानी आर्टिकल वन में कहा गया है कि India that is Bharat shall be union of states, मतलब भारत अर्थात INDIA राज्यों का संघ होगा। तो आर्टिकल वन से हमें पता चलता है कि हमारे देश के दो नाम हैं, भारत और INDIA. इन दोनों ही नामों का प्रयोग करना संवैधानिक रूप से सही है। अगर इसके अलावा किसी और नाम का प्रयोग किया जाए तो उसे संविधान के खिलाफ माना जाएगा। इसी प्रकार से संविधान की कुछ और बारीकियों पर नज़र डालें तो हमारे संविधान की प्रस्तावना यानी प्रियम्बल के अंग्रेजी संस्करण में लिखा है we the people of India, जबकि हिंदी संस्करण में लिखा है हम भारत के लोग। इसी तरह से संविधान के शीर्षक में अंग्रेजी में लिखा है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ India, जबकि संविधान के हिंदी शीर्षक में लिखा है भारत का संविधान। तो ये बात तो क्लियर है कि INDIA और भारत दोनों ही हमारे देश के नाम हैं और इनमें से किसी का भी प्रयोग किया जा सकता है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि पुरानी जो परंपरा चली आ रही थी प्रेसिडेंट ऑफ India लिखने की, उसका पालन यहाँ पर नहीं किया गया है, लेकिन यह संविधान का उल्लंघन तो नहीं है। तो अब जब यह संविधान का उल्लंघन नहीं है, असंवैधानिक नहीं है, तो फिर इतनी कंट्रोवर्सी क्यों हो रही है? जैसा मैंने बताया, कंट्रोवर्सी जो है ना वो राजनीतिक है, पॉलिटिकल है। लोकसभा चुनाव सामने है और विपक्ष दलों के गठबंधन ने अपना नाम INDIA रखा है। अब पॉसिबली इसीलिए सरकार ने इस नाम का प्रयोग करना कम कर दिया है और भारत नाम पर ज़्यादा जोर दिया जा रहा है।
तो यहाँ तक तो हमने जाना कि हमारा संविधान क्या कहता है INDIA और भारत के बारे में। अब जानते हैं हमारे देश का नाम INDIA और भारत कैसे और क्यों चुना गया। आज़ादी से पहले ना देश को ब्रिटिश INDIA कहा जाता था। जैसे 1935 के अधिनियम के बारे में आपको पता है, अंग्रेजों द्वारा बनाए गए संविधान के इस ड्राफ्ट को गवर्नमेंट ऑफ INDIA एक्ट 1935 कहा गया। इसी तरह भारत की आज़ादी के प्रस्ताव को INDIA इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 कहा गया। तो ये तो कुछ ही एग्जाम्पल्स हैं। बताने का मतलब ये है कि अंग्रेज़ों के समय देश को INDIA नाम से पुकारा जाता था, लेकिन जब देश आज़ाद हुआ तो देश के नाम को बदलने की कोशिशें भी शुरू हो गई। 15 अगस्त 1947 को हमें आज़ादी मिली और इस दिन जब हमारी संविधान सभा दिल्ली के सेंट्रल असेंबली हॉल में मिली तो रविन्द्रनाथ टैगोर का जनगण मन और इकबाल का सारे जहां से अच्छा दोनों ही गीत गाए गए थे। यानी आज़ादी के समय INDIA, भारत और हिंदुस्तान तीनों ही नाम इस्तेमाल किए जाते थे। अब बात है सितंबर 1949 की। ये वो समय था जब देश के नाम को लेकर संविधान सभा में चर्चा हो रही थी। इस दौरान सभा के सदस्यों की तरफ से कई नामों का प्रस्ताव रखा गया, जैसे भारत, हिंदुस्तान, हिंद, भारत भूमि, भारतवर्ष एटसेट्रा। संविधान सभा के एक सदस्य सेठ गोविंद दास ने भारत के इतिहास का हवाला देते हुए कहा कि देश का नाम ना सिर्फ भारत रखा जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि भारत नाम हमारे देश के इतिहास और संस्कृति के लिहाज से ठीक रहेगा, क्योंकि भारत शब्द हिंदू धर्म की पवित्र साहित्यों में भी आता है, जबकि INDIA शब्द हमारी किसी भी प्राचीन किताबों में नहीं मिलता। उन्होंने ये भी कहा कि गांधी जी के नेतृत्व में देश ने आज़ादी की लड़ाई लड़ी और भारत माता की जय के नारे लगाए, इसलिए भारत नाम ही सबसे बेस्ट रहेगा। इसी तरह हरगोविंद पंत ने भी भारत नाम का ही समर्थन किया। उन्होंने कहा कि INDIA नाम हमें विदेशियों ने दिया है, अंग्रेज भारत की संपत्ति लूटना चाहते थे और हमें उन्होंने गुलाम बनाया। अगर हम इन सब के बाद भी अपना नाम INDIA रखते हैं तो ये गुलामी के प्रतीक के तौर पर रहेगा। उन्होंने भारत के अलावा भारतवर्ष नाम का भी सुझाव दिया था। कमलापति त्रिपाठी ने INDIA और भारत दोनों ही नामों का समर्थन किया, लेकिन उनका तर्क ये था कि आर्टिकल वन में इंडिया दैट इज़ भारत न लिखकर भारत दैट इज़ India लिखा जाना चाहिए। इसी तरह एच वी कामत ने सुझाव दिया कि लोगों को समझाने के लिए संविधान में कुछ ऐसा लिखा जाना चाहिए, भारत जिसे अंग्रेजी में INDIA कहा जाता है। इसके लिए उन्होंने आयरलैंड के संविधान का भी एग्जाम्पल दिया। आयरलैंड के संविधान को 1937 में लागू किया गया था। एक्चुअल में आयरलैंड ने आज़ादी मिलने के बाद ही ना अपने देश का नाम बदल लिया था। उनके संविधान में लिखा है the name of state is Eire और in the English language Ireland. तो एच वी कामत भी देश का नाम भारत रखे जाने के पक्ष में थे, लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि विदेश में ज़्यादातर लोग हमारे देश का नाम INDIA ही जानते थे।
इस समस्या के समाधान के लिए ही एच वी कामत ने आयरलैंड का एग्जाम्पल देकर ये सुझाव दिया, जिसमें हिंदी में लिखे जाने पर भारत और अंग्रेजी में लिखे जाने पर INDIA कहा गया। तो इस तरह देश के नाम को लेकर सभा में काफ़ी चर्चा हुई और फाइनली हमारे देश का नाम संविधान के अनुच्छेद एक में लिखा गया, जिसे अंग्रेजी भाषा में INDIA that is Bharat और हिंदी भाषा में भारत अर्थात INDIA लिखा गया। अब इस तरह तकनीकी रूप से देखें तो दोनों ही नाम ना सही हैं, दोनों ही नाम देश की पहचान के तौर पर इस्तेमाल किए जा सकते हैं। तो आज़ादी के बाद संविधान सभा ने भले ही भारत और INDIA दोनों नामों पर अपना समर्थन दे दिया, लेकिन तब से लेकर आज तक देश का नाम केवल भारत किए जाने की मांग समय-समय पर उठती रही है। जैसे 2004 में समाजवादी पार्टी ने अपने चुनावी घोषणा पत्र में INDIA का नाम भारत किए जाने का वादा किया था। केवल यही नहीं, चुनाव जीतने के बाद इसको लेकर मुलायम सिंह यादव यूपी विधानसभा में प्रस्ताव भी लेकर आए थे, लेकिन आगे कुछ बात बन नहीं पाई। इसी तरह मार्च 2015 में योगी आदित्यनाथ जब लोकसभा से सांसद थे, तब अनुच्छेद एक में बदलाव के लिए उन्होंने एक प्राइवेट मेंबर बिल पेश किया था, लेकिन इस पर चर्चा नहीं हो सकी थी। इसके अलावा INDIA की जगह भारत नाम का इस्तेमाल करने के लिए 2014 में सुप्रीम कोर्ट में एक जनहित याचिका भी लगाई गई थी। सुप्रीम कोर्ट ने तब इस पर विचार करने से मना कर दिया। कोर्ट का कहना था कि INDIA और भारत दोनों ही हमारे देश के नाम हैं, दोनों का ही प्रयोग किया जा सकता है, तो इस याचिका का कोई मतलब नहीं बनता। कोर्ट ने तब पिटिशनर से कहा कि वो इस मैटर में पहले सरकार के संबंधित विभाग में जाकर चर्चा करें। तो अभी कंक्लूजन यही है कि INDIA और भारत दोनों ही हमारे देश के नाम है और दोनों का ही इस्तेमाल किया जा सकता है, फ़र्क है बस भाषा का। तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें और ऐसे ही और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।